Hello friends, कैसे हैं आप सब। देखिए दोस्तों, आज मेरे पास में एक जियो का फ़ोन है जिसका मॉडल है F220B और इसके अंदर प्रॉब्लम है कि सिम लगने के बाद और सही सिम होने के बाद भी ये हमारा फ़ोन सिम नहीं पकड़ रहा है। मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ ऑन करके फ़ोन को कि ये सिम लगी हुई है और ये सिम इसमें पकड़ रहा है या नहीं पकड़ रहा। अगर नहीं पकड़ रहा है तो क्यों नहीं पकड़ रहा है, ये मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो ये जानने के लिए आपको वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। और नहीं पकड़ रहा है सिम तो कहाँ से सही होगा ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो पर बने रहें और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। थोड़ी देर में फ़ोन ऑन होता है दोस्तों ये जियो का, और अब इसमें अभी ऑन होने वाला है क्योंकि इसमें रिंगर की आवाज़ आ गई है। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें सिम बनी हुई आ रही है और सिम की काटी आ रही है। इसका मतलब यह है इस फ़ोन के अंदर इंसर्ट, ये क्या फ़ोन कह रहा है कि सिम इसमें इंसर्ट करिए, जबकि दोस्तों सिम इसके अंदर लगी हुई है। फिर भी मैं आपको एक बार और दिखा देता हूँ। ये देखिए सिम इसके अंदर लगी हुई है, फिर भी इसमें सिम नहीं पकड़ रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, थोड़ा जूम कर देता हूँ आपको दिखाने के लिए। सबसे पहले तो हम इसमें रीडिंग चेक करेंगे। ये मैंने सिम निकाल के यहाँ रख ली है। रीडिंग चेक करने के लिए दोस्तों मल्टीमीटर को बजर मोड पर रखेंगे और बजर मोड पर रखने के बाद में हम रेड टॉप को ग्राउंड करेंगे और ब्लैक को हम सब एक एक 6 पॉइंट होते हैं सब पे हम टाई करेंगे। सबसे पहले हम इस पे चेक करते हैं। ये आपको मीटर भी दिखाई दे रहा है और आपको फ़ोन भी दिखाई। तो ये देखिए पहले ही वाला जो पॉइंट है यही इसमें मिस दिखाई दे रहा है। ये पॉइंट इस पर कोई रीडिंग नहीं आ रही है। दूसरे पे ट्राई करते हैं, ये देखिए दूसरे पे 400 450 रीडिंग आ रही है। 350 400 450 रीडिंग आएगी इस पर दोस्तों। दूसरे वाले तीसरे पे भी ट्राई करते हैं, इसमें भी 450 रीडिंग आ रही है। अब दोस्तों हम नीचे एक ग्राउंड होता है पॉइंट, ये ग्राउंड है, और ये पॉइंट एक खाली होता है, इसका ये भी कुछ नहीं होता इसमें पॉइंट में। और ये दूसरा वाला जो पॉइंट है ये देखेंगे, इसमें 650 रीडिंग, 600 रीडिंग आ रही है, इसमें हमारी 450 रीडिंग आ रही है। तो इसका मतलब ये पॉइंट सारे सही हैं, सिर्फ एक पॉइंट ये हमारा ये ख़राब है, ये पॉइंट हमारा मिस है। ये चेक किया हमने, ये इसमें रीडिंग कोई भी नहीं आ रही है। ये देखिए, ये चेक करने के बाद में दोस्तों आपको एक काम और करना है। जैक के ऊपर जो आपको ये 5 येलो कलर के पिनें नज़र आ रही हैं, ये सिम ट्रैक होते हैं इसके, और ये भी आप एक एक करके चेक करेंगे कि ये हमारे सही है सिम। कभी कभी क्या होता है दोस्तों, यहीं से ट्रैक कट जाते हैं पानी वानी में जाने की वजह से या वैसे भी, तो यहीं से जंपर दे देंगे तो ये सही हो जाएगा। पर पहले चेक करेंगे कि ये ओके है या नहीं। तो देखिए ये पॉइंट बिल्कुल ओके है हमारा, जो हमारा मिस है पॉइंट वो बिल्कुल ओके है। तो अब हम क्या करेंगे, अब ये जो जैक लगा हुआ है, इस जैक के नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगी हुई है, बिल्कुल इधर से मैं आपको पूरा दिखाता हूँ। ये जैक की बिल्कुल साइड है, एक रेजिस्टेंस ये लगी हुई है। थोड़ा थोड़ा और दोस्तों मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको ताकि बिल्कुल क्लियर समझ में आए। ये मैंने इस पर जंपर लगाया हुआ है, ये रेजिस्टेंस लगी हुई है, इसके बराबर में ये 2 पॉइंट खाली हैं, और जो तीसरा पॉइंट है यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है जो कि वो ख़राब हो चुकी थी, मैंने यहाँ से निकाल दी है। तो मैंने इसमें नीचे वाले पॉइंट पे एक जंपर लगा दिया है। यहाँ से जंपर लेकर और हम यहाँ पर लगा देंगे। अगर यहाँ से भी ये पॉइंट काम नहीं करता है तो हम इस पे ये वाले पॉइंट पर जंपर लगाएंगे। तो अभी मुझे यहाँ जंपर लगाना है क्योंकि ये हमारा ये तो काम कर रहा है। तो ये देखिए, ये मैंने यहाँ से और यहाँ पर एक जंपर दे दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ से और यहाँ तक एक जंपर दे दिया है। और अब मैं इसमें सिम लगाता हूँ, सिम लगाकर आपको चेक कराता हूँ कि इसमें सिम कनेक्ट हो रही है या नहीं हो रही है।
देखिए सिम लगी हुई है, ये मैंने बैटरी लगा दी है और अब मैं इसको ऑन करता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है और हमारी सिम भी कनेक्ट हो चुकी है। और इसके अंदर देखिए जियो भी लिखा हुआ आ गया। आप देख सकते हैं कि ये फ़ोन हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है। जो हमारी सिम काम नहीं कर रही थी वो अब हमारी सिम काम करने लगी है। और जंपर मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ। ये जंपर देख लीजिए, ये वाले ट्रैक से या तो ये इस ट्रैक पे लगा देंगे या जो सिम ट्रे का जो पॉइंट है वहाँ से ले लेंगे। और ये जो आप देख रहे हैं इस पॉइंट के बराबर में एक रेजिस्टेंस है, ये इसके नीचे वाली साइड से आप ये जंपर लेंगे तो ये लगाने के बाद में ये काम हमारा ओके हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इंसर्ट सिम की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम अगली वीडियो में।